Internet of things, normally हम सभी लोग इंटरनेट का यूज़ करते हैं एक दूसरे से कनेक्ट होने के लिए, एक दूसरे से डेटा शेयर करने के लिए। आप ईमेल का यूज़ करके जो है इन्फॉर्मेशन डेटा शेयर करते हैं, आप फेसबुक, इंस्टाग्राम या फिर यूट्यूब के जरिए जो है एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं, डेटा शेयर करते हैं। लेकिन अब जो है और ज़्यादा एडवांसमेंट हो चुका है, टेक्नोलॉजी में जो है बदलाव हो चुके हैं और अब जो थिंग्स हैं यानी कि जो चीज़ें हैं, फिजिकल चीज़ें हैं, उनको भी आप जो है इंटरनेट के जरिए कनेक्ट करके एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकते हैं, डेटा एक्सचेंज कर सकते हैं। तो उसी चीज़ को internet of things कहा गया है। आपने नोटिस किया होगा कि जब आप कोई भी पिज्ज़ा ऑर्डर करते हैं या फिर कोई फूड ऑर्डर करते हैं तो वहाँ पे आप ट्रैक कर सकते हो कि जो डिलीवरी पर्सन है वो कहाँ तक पहुँचा है। क्यों? क्योंकि उसका डिवाइस आपके डिवाइस से जीपीएस से कनेक्ट हो चुका है कि आपके लोकेशन तक उसको पहुँचने में कितना टाइम लगेगा, ये सारी चीज़ें वहाँ पे मिल जाती हैं। इसी तरीके से ओला, आपने अगर ओला या उबर यूज़ करते होंगे तो वहाँ पे भी आप देखिए आपको पता चल जाता है कि जो ड्राइवर वो आपके घर पर कितने मिनट में पहुँच जाएगा, दो मिनट में, पाँच मिनट में पहुँच जाएगा। क्यों? क्योंकि आपका जीपीएस लोकेशन और जो ओला ड्राइवर है उसके जीपीएस लोकेशन जो है एक दूसरे से कनेक्ट हो चुके हैं और वो जो गूगल का यूज़ करके डिस्टेंस को कैलकुलेट करके आपको जो है एस्टिमेटेड टाइम जो है बता देते हैं। तो internet of things का कहने का मतलब यहाँ पे है कि जो चीज़ें हैं, जो डिवाइसेज हैं, वो भी इंटरनेट के जरिए आपस में कनेक्टेड हैं और डेटा कम्युनिकेट करते हैं, डेटा एक्सचेंज करते हैं, जिससे कि जो ह्यूमन बीइंग है उनको जो है रियल टाइम इन्फॉर्मेशन मिल रही होती है और उनका टाइम और जो एनर्जी है, जो मनी है, वो सब सेव होता है। तो internet of things कहने का मतलब यहाँ पे क्या हो गया, describe the network of physical object और things. Clear? Describe the network of physical object. जो आप कहते हैं ना कि स्मार्ट डिवाइसेस, यानी कि स्मार्ट टीवी हो गया, स्मार्टफोन हो गया, या फिर आपका जो आप वेयरेबल फिटनेस बैंड पहनते हैं वो सब स्मार्ट बैंड हो गए। तो ये क्या है, ये सब चीज़ें जो है सेंसर्स लगे होते हैं और ये सब रियल टाइम इंफॉर्मेशन कैलकुलेट करके, कलेक्ट करके उसको जो है इंटरनेट पे शेयर करते हैं और जो भी डिवाइसेज उससे कनेक्टेड होते हैं उनके पास तक वो इन्फॉर्मेशन पहुँच रही होती है। आपकी हार्ट बीट बढ़ती है तो आपका बैंड जो है तुरंत बता देता है और आप जो है आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन आ जाता है, या फिर मोबाइल पर कोई मैसेज आता है, वो मैसेज जो है स्मार्टफोन में आपके जो स्मार्ट बैंड है जो आपने हाथ में पहन रखा है उसमें आपको पता चल जाता है कि कोई मोबाइल में मैसेज आया हुआ है या फिर कॉल आ रही है। तो आपके फ़ोन पे कॉल आ रहा होता है लेकिन आपके बैंड पे इन्फॉर्मेशन मिल जाती है कि हाँ कोई कॉल आ रही है। तो ये क्या है, that is internet of things, कि यहाँ की डिवाइसेज जो है वो एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं और वो डेटा इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे होते हैं। आप मोबाइल, आप स्मार्ट टीवी देख लीजिए तो स्मार्ट टीवी और आप अगर आपने मोबाइल को कनेक्ट कर रखा है तो स्मार्ट टीवी में क्या चीज़ देखी जा रही है वो आप अपने मोबाइल से ट्रैक कर सकते हैं कि टीवी में इस वक्त कौन सा वीडियो देखा जा रहा है, क्या टाइटल है, कितने ड्यूरेशन का है, वो सारी चीज़ें आप अपने मोबाइल से चेक कर सकते हो। तो that is internet of things. तो यहाँ पे क्या हो गया कि internet of things are the devices that are embedded with sensors, software and other technologies for the purpose of connecting and exchanging data with other devices and system over the internet. तो यहाँ पे क्या होता है कि जो डिवाइसेस होती हैं, जो फिजिकल ऑब्जेक्ट्स होते हैं, वो सेंसर, सॉफ्टवेयर और टेक्नोलॉजी का यूज़ करके दूसरे डिवाइसेस से कनेक्ट होते हैं और डेटा एक्सचेंज करते हैं ओवर the internet. Internet का यूज़ करके भाई कनेक्टिविटी जरूरी है और कनेक्शन होने के लिए इंटरनेट जरूरी होता है। तो एक डिवाइस दूसरे डिवाइस से तभी कनेक्ट हो पाएगा जब इंटरनेट होगा, और सेंसर्स का यूज करके वो क्या है होता है, इंफॉर्मेशन को शेयर कर रहे होते हैं। तो IoT is a sensor of network of billions of smart devices that connect people, system and other application to collect and share data. तो इसका यूज़ करके जो है जो डिफरेंट डिवाइसेज हैं वो कनेक्ट होते हैं, पीपल कनेक्ट होते हैं, एप्लीकेशंस कनेक्ट होती हैं और वो डेटा को शेयर करती हैं। तो it may be ordinary household object या आपका कोई इंडस्ट्रियल टूल, कोई भी टूल हो सकता है, कोई भी डिवाइसेस होता है जो कि आपस में कनेक्टेड होते हैं, जिससे आपको पता चल जाता है। जैसे कि नॉर्मल सा एग्जांपल लीजिए कि आपने वाटर टैंक में अलार्म लगा रखा है, तो जैसे ही वाटर टैंक फुल होता है तो अलार्म जो है ऑटोमेटिक बज जाता है और आपको नोटिफिकेशन आ जाता है कि आपका टैंक फुल फिल फुल हो चुका है। इसी तरीके से आपने देखा होगा स्मार्ट होम्स, यहाँ पे क्या होता है कि अगर आपने कोई सेंसर डिवाइस लगा रखी है और वहाँ पर कोई भी अनयूजुअल एक्टिविटी होती है, कोई थीफ आता है, तो आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुँचता है कि आपके घर में कोई ना कोई डिस्टर्बेंस हो रहा है, कोई ना कोई अनयूजुअल एक्टिविटी हो रही है। या सीसीटीवी कैमरा, तो सीसीटीवी कैमरा आपने घर पे लगा रखा है लेकिन आप उसको जो है कंट्रोल कर सकते हो, उसको मॉनिटर कर सकते हो कहीं पे भी बैठकर किसी दूसरे डिवाइस से। तो because of internet of things उसी वजह से होता है। तो आप बात करें कि काम कैसे करता है, तो यहाँ पे देखेंगे कि जो भी डिवाइसेस होते हैं उसमें सेंसर्स लगे होते हैं। क्लियर, जो डिवाइसेस होती है उसमें सेंसर्स लगे होते हैं और वो सेंसर्स जो है डेटा जो है एमिट कर रहे होते हैं regarding the working state of things, यानी कि वो मशीन जो काम कर रहा होता है उससे रिलेटेड डेटा जो है वो सेंसर्स रिलीज कर रहे होते हैं और वो इन्फॉर्मेशन इंटरनेट के जरिए IoT प्लेटफॉर्म पे जो है वो वहाँ पे डेटा जो है सेंड करते हैं और IoT प्लेटफॉर्म जो है उस डेटा को कलेक्ट करता है, एनालाइज करता है और जो वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन होती है उसको एक्सट्रैक्ट करके जो भी कंसर्न पर्सन होता है उस तक जो है इन्फॉर्मेशन पहुँचाता है। अब सपोज करिए कि आपने जो है एक स्मार्ट बैंड लगा रखा है, वो जो है आसपास के हॉस्पिटल से कनेक्टेड है। क्लियर, तो अगर कभी किसी पर्सन को हार्ट अटैक आता है या फिर कोई अनयूजुअल हेल्थ इश्यूज होते हैं उसके साथ, तो उसकी इन्फॉर्मेशन वो जो स्मार्ट बैंड है वो आसपास के हॉस्पिटल में पहुंचा देगा और वो हॉस्पिटल से वहां पे तुरंत आपके पास एम्बुलेंस आएगी और आपको जो लेके जाएगी और वहां तब तक डॉक्टर जो है उस चीज़ को समझ कर कि आपको क्या हुआ है उसके लिए तैयारी करके रखेंगे और आपको तुरंत ट्रीटमेंट मिल सकता है। लेकिन अगर यही internet of things नहीं होगा तो आपको पहले पता चलेगा कि आपको क्या प्रॉब्लम है, आप हॉस्पिटल खुद जाएंगे या फिर एम्बुलेंस को बुलाएंगे, तब एम्बुलेंस आएगा, फिर उसके बाद आप डॉक्टर के पास पहुंचेंगे, डॉक्टर पूछेगा, वहाँ पे आप डिस्क्राइब करेंगे, फिर डॉक्टर जो उसकी तैयारी करेंगे तब जो है आपको ट्रीटमेंट देता है। तो ये क्या है, ये टाइम टेकिंग हो गया। लेकिन इंटरनेट internet of things की वजह से क्या हुआ, वहाँ पे टाइम कम लगा। तो ये कहीं ना कहीं इस चीज़ का बेनिफिट है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो भी डिवाइसेज होती हैं वो सेंसर्स लगे होते हैं, वो सेंसर्स जो है वहाँ पे क्या एक्टिविटी चल रही है उसमें उसको रिकॉर्ड करते हैं और इंटरनेट का यूज़ करके वो क्या करते हैं, एक दूसरे डिवाइस में डेटा को एक्सचेंज करते हैं और फिर उससे क्या होता है कि कम्युनिकेशन होता है, इन्फॉर्मेशन शेयर होता है। क्लियर। तो IoT का बेनिफिट क्या है, तो यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहली चीज़ कि रियल टाइम इन्फॉर्मेशन जो है वो शेयर हो रही है कि घर पे सीसीटीवी लगा है, वहाँ पे क्या चीज़ें हो रही हैं, हम यहाँ पे बैठ के आप जो है तुरंत देख सकते हैं और रियल टाइम में देख सकते हैं। Help in monitoring the overall business process, यानी कि जो भी पूरा प्रोसेस हो रहा है ओवरऑल बिजनेस में कि कहाँ कहाँ क्या क्या चीज़ें हो रही हैं, कब जो है मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, कितना यूनिट प्रोड्यूस हो चुका है, कि कब मशीन काम करे, कब मशीन काम नहीं कर रही है, सारी चीज़ें जो है आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, जो है ट्रैक कर सकते हैं। Help in improving the experience of customer. Customer जैसे कि आप देखते होंगे ऑनलाइन फूड डिलीवरी में कि आपका ऑर्डर रिसीव हो चुका है, ऑर्डर प्रिपेयर हो रहा है, ऑर्डर निकल चुका है, ऑर्डर पिक हो चुका है, ऑर्डर यहाँ तक पहुँच चुका है, यानी कि स्टेप बाय स्टेप जो है आपको वहाँ पर इन्फॉर्मेशन मिल रही होती है। आपका मोबाइल का डेटा खत्म होने वाला है तो आपके पास कॉल आने लगता है, मैसेज आने लगता है कि आपके मोबाइल का रिचार्ज खत्म हो रहा है, आप रिचार्ज जल्दी करिए। तो ये सब क्या है, ये IoT की वजह से है। Save time and money, but obvious होता है कि आपका टाइम और मनी दोनों ही यहाँ पे सेव होता है। Productivity of employee will increase. जब आपको सारी चीज़ें पता होगी, जब ओला ड्राइवर है, अब ओला ड्राइवर को वहाँ तक पहुँचना है, आपके लोकेशन तक पहुँचना है, अगर वो डिवाइसेस कनेक्टेड ना हो और लोकेशन ना दिखाए तो ओला ड्राइवर को पूछने पूछ कर पहुँचने में बहुत टाइम लग जाता है। बिजनेस डिसीजन में जो है IoT हेल्प करेगा कि आप जो है बेटर डिसीजन मेकिंग कर सकेंगे, रेवेन्यू ज़्यादा जनरेट होगा और IoT जो प्लेटफॉर्म है वो इंक्रीज करती है कंपनीज को to rethink the way they approach their business, industries, market and can also improve their strategies. Internet of things के बहुत से बेनिफिट हैं जो यूज़फुल हो सकते हैं बिजनेस में, एज ए इंडिविजुअल या फिर किसी भी डिफरेंट सेक्टर में, चाहे वो पुलिस सेक्टर हो, चाहे वो डिफेंस सेक्टर हो, चाहे वो हेल्थ केयर सेक्टर हो, सभी सेक्टर्स में IoT का इंपॉर्टेंस होता है। Wish you all the best, keep watching.